Hello students, good evening to all of you. Samriddhi, Aadi, Alok, Dimple, Mayuri, Nikita, Pallavi, Sheikh Khadija, Shailesh, Shraddha, Shreya B, Shreya P, Sujata, Tanisha. I am clear, audible and visible?
Yes sir.
Okay okay, चलो बेटा मैं अभी फोन को थोड़ा साइड में रख रहा हूं, तो आपके चैट में एक पर्टिकुलर देरी से देखूंगा क्योंकि मुझे अपने हाथों का इस्तेमाल करना है, तो आप बराबर चैट कर सकते हो। मैं हर दो तीन मिनट में एक बार आपकी चैट चैट को चेक करूंगा। ओके चलो, कल हमारा हुआ था, आ, कल हमारा फर्स्ट लेक्चर था, उसमें हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारे बॉडी के अंदर एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट है वो कितने टाइप के हैं, मेजॉरिटी किसकी है, कैसे बनते हैं, और जो excretion की डेफिनेशन है, इन सब के बारे में हमने बात की थी। तो जो मेजॉरिटी थी वो किसकी थी? नाइट्रोजनस वेस्ट की थी, और उसमें भी मेनली कौन से थे अपना हमारे? अमोनिया था, यूरिया था, यूरिक एसिड था।
अमोनिया।
इसके अलावा बटरफ्लाई में टेरिडिन निकलता है। इंसानों में अगर आप बात करोगे तो हमारे जो बाइल पिगमेंट्स हैं, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन, ये भी एक्सक्रीटरी वेस्ट प्रोडक्ट हैं। CO2 भी निकालते हैं हम, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट डिफरेंट निकलते हैं। ओके, बहुत सारी चीजें हैं, हमने कल ये डिस्कस कर ली है। आज हम NCERT का इस चैप्टर का जो सेकंड नंबर का पेज है, ओके, उसके फर्स्ट पैराग्राफ में क्या लिखा है कि जो किंगडम एनिमेलिया है उसमें डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गेनिज्म में जो डिफरेंट डिफरेंट एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं उसके बारे में बात करनी है। जैसे अगर आप इंसान की बात करोगे तो ह्यूमन के अंदर क्या है? किडनी है, लेकिन सबके अंदर तो किडनी नहीं होगी। किडनी सिर्फ किसमें है बेटा? वर्टिब्रेट्स में है। तो जो इनवर्टिब्रेट्स हैं उनमें क्या है, जो वर्टिब्रेट्स हैं उनमें क्या है, फिर इनवर्टिब्रेट में भी जो स्पेशल नाम है वो हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। और जो किडनी है, मैं आपको किडनी के भी इवोल्यूशन पे लेके जाऊंगा क्योंकि वो भी आपको बहुत सारे टफ क्वेश्चन का आंसर देने में मदद करेगा। ओके, तो हमारा आज का जो टॉपिक मैं पढ़ने वाला हूं, excretory organs in different groups. जैसे मुझ में किडनी है तो अलग अलग ग्रुप के जो एनिमल्स होते हैं उनमें अलग अलग एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं। तो NCERT की एक लाइन है जो मोस्ट ऑफ इनवर्टिब्रेट्स हैं, यानी फाइलम पोरीफेरा से लेके फाइलम हेमिकॉर्डेटा तक, ये सब क्या है? इनवर्टिब्रेट्स हैं। तो मोस्ट ऑफ इनवर्टिब्रेट्स में जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं वो क्या है बेटा? सिंपल ट्यूबुलर फॉर्म है। ये क्वेश्चन लाइन टू लाइन बिल्कुल आ सकता है। कैसे है? Simple tubular form. और जो वर्टिब्रेट्स हैं, वर्टिब्रेट में कौन आ जाएगा? Fish, amphibia, reptile, birds, mammals.
सिफेलोकॉर्डेटा, यूरोकॉर्डेटा, ये सब क्या है हमारे वर्टिब्रेट्स हैं। तो वर्टिब्रेट्स में जो आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो क्या है, कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर फॉर्म है। यानी इन वर्टिब्रेट में क्या है, सिंपल ट्यूबुलर फॉर्म है, और जो आपका वर्टिब्रेट है उसमें क्या है, ये कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर फॉर्म है, जिसको लोगों ने नाम दे दिया किडनी। यानी वर्टिब्रेट में अगर आप पढ़ोगे तो आपको क्या पढ़ना है, लगभग किडनी पढ़ना है। सब में क्या होता है, किडनी। हाँ, किसमें कैसी किडनी होगी ये मैं आपको NCERT के बाहर जाके दो मिनट में आपको बताऊंगा। ओके, तो हम एक एक करके पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, ये भी NCERT में लिखा नहीं, ये पॉइंट मैंने आपको बताया क्योंकि आपको कभी ना कभी काम में आता है। तो जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है ये किसमें होता है बेटा, प्रोटोजोआ में होता है। अमीबा वगैरह की आप बात करोगे ना तो अमीबा अपना जो ऑस्मोरेगुलेशन है, excretion है, वो किससे करता होगा, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल से करता है। इसलिए मैंने प्रोटोजोआ को यहाँ पे ऐड कर दिया है। अगला देखो बेटा, NCERT में ये लिखा हुआ है प्रोटोनेफ्रिडिया। प्रोटोनेफ्रिडिया किस किस में होता है, यानी प्रोटोनेफ्रिडिया क्या है, इसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स का नाम होता है, जिसको हम बोल सकते हैं फ्लेम सेल भी। फ्लेम सेल हम इसलिए बोलते हैं, आपने कैंडल पे जो लौ जलती है उसको देखा है ना, जिसको बोलते हैं ज्वाला। कैंडल पर जो आग जलती है ना, उसका कुछ शेप ऐसा आ जाता है बेटा, आप अगर देखोगे ना तो कैंडल पे ऐसी कुछ लौ जलती रहती है। मैं बहुत अच्छा डायग्राम बना नहीं पाया, ऐसी जलता है कि नहीं जलता है, इसके वजह से इसका नाम रखा है flame cell, because because it look like flame. ये कैंडल के ऊपर जो आग जलती रहती है ना, लौ जिसको बोलते हैं, ज्वाला जिसको बोलते हैं, उसके जैसा दिखने में, तो नाम भी क्या रख दिया, उसके जैसा, फ्लेम सेल या प्रोटोनेफ्रिडिया। तो बेटा ये किसमें होता है, फ्लैट वॉर्म में होता है। ट्रिक याद करना बहुत आसान है, flame cell flat worm, F F से आपको याद होगा कि नहीं होगा बेटा बोलो, तो NCERT की लाइन है ये, प्लेटी हेलमिन्थीज मतलब फ्लैट वॉर्म, जिसका एग्जांपल क्या है, प्लानेरिया। ठीक है, इसके अलावा जो प्रोटोनेफ्रिडिया है वो किसमें होता है, रोटीफर्स। अब NCERT में रोटीफर्स लिख के छोड़ दिया है। रोटीफर्स आपके जो एस्केलमिन्थीज है वो सुपर फाइलम था, उसका एक फाइलम का नाम है, राउंड वॉर्म आप बोल सकते हो, रोटीफर उस ग्रुप में आते हैं, एंड सम एनिलिड। तो NCERT की वर्ड्स क्या है, प्लेटी हेलमिन्थीज यानी फ्लैट वॉर्म, जिसका एग्जांपल क्या है, प्लानेरिया, रोटीफर्स में और कुछ एनिलिड्स में, ठीक है, क्या है, फ्लेम सेल है। इसके अलावा उसने लिखा है सेफेलोकॉर्डेटा में भी क्या है, यही है। तो मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा NCERT को भी समझाना चाहूंगा, वो आपसे शायद क्या कहना चाहता है। जो सेफेलोकॉर्डेटा है यानी एम्फीऑक्सस इसका एग्जाम्पल है, उसमें भी प्रोटोनेफ्रिडिया है, लेकिन वहां पर क्या होता है बेटा, सेम कंडीशन है, लेकिन वहां पर सिर्फ एक ही सीलिया है, तो एक सीलिया की वजह से ये भी लॉ जैसा लग रहा है। तो NCERT ने फ्लेम सेल में इन सबको डाल दिया है, जबकि मैं इसको बोलूँगा सोलेनोसाइट। यानी सोलेनोसाइट आप फ्लेम सेल ही समझो। फ्लेम सेल और सोलेनोसाइट में क्या डिफरेंस होता है? फ्लेम सेल में सीलिया का एक टफ्ट होता है बेटा, गुच्छा होता है, मतलब मोटी लो, लो दिखेगी, जो फ्लेम है वो मल्टीपल उससे बनी रहेगी सीलिया से, यहाँ पर सिंगल सीलिया होगा। तो दोनों को फ्लेम सेल आप बोल सकते हो, बट सेफेलोकॉर्डेटा में एम्फिऑक्सस जिसका एग्जांपल है उसमें एग्जैक्ट नाम होना चाहिए सोलेनोसाइट। याद करना कैसे आसान है, cephalochordata solenocyte. Solenocyte flame cell ही है, बस सोलेनोसाइट में एक सीलिया है और फ्लेम सेल में सीलिया का टफ्ट है, एक झुंड है, बस ये अंतर है। ठीक है, ये एग्जांपल आपके NCERT के बेटा आपको याद होना चाहिए। ओके, आगे देखो, फिर आता है हमारा नेफ्रीडिया। नेफ्रीडिया किसमें होता है बेटा? अर्थवॉर्म, केचुआ वाले ग्रुप में। तो अर्थवॉर्म तो एक पर्टिकुलर एग्जांपल हो गया। अब इस फाइलम का नाम क्या है? एनेलिडा। तो एनेलिडा में यानी अर्थवॉर्म वाले ग्रुप में जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है उसका नाम क्या हो जाएगा? नेफ्रीडिया। अब कुछ बच्चे बोलते हैं सर यहाँ पे आपने राउंड वॉर्म के बारे में डिस्कस नहीं किया है, NCERT में लिखा नहीं है, बट मैं आपको बोलना चाहूँगा फ्लैट बॉम्ब और राउंड बॉम्ब दोनों में ही प्रोटोनेफ्रीडिया से excretion होता है। बस प्रोटोनेफ्रीडिया को फ्लैट बॉम्ब्स में आपने क्या बोल दिया? फ्लेम सेल। राउंड बॉम्ब में भी प्रोटोनेफ्रीडिया ही होगा, बस वहाँ पर एक एच शेप ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है जिसको बोलते हैं रेनेट सेल। तो आज के बाद याद रखना, राउंड बॉम्ब में renette cell R R match कर जाएगा, और फ्लैट बॉम्ब में फ्लेम सेल तो एफ एफ मैच कर जाएगा। और फ्लेम सेल हो चाहे रेनेट सेल हो, इन सबको मिला के कॉमनली हम क्या बोलते हैं, चाहे सोलेनोसाइट हो, प्रोटोनेफ्रीडिया। ओके, तो राउंड बॉम्ब का अगर नहीं लिखा है तो जो बच्चे मुझे चैट बॉक्स में लिख के बात करते हैं मैं आपको पहले ही बता के चल रहा हूं। ओके, नेक्स्ट है हमारा मेलपीजियन ट्यूबुल्स। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये बहुत ज्यादा आता है क्वेश्चन, क्योंकि आप जब कॉकरोच पढ़ते हो ना तो वहाँ पर भी ये पॉइंट्स आपके काम में आने वाले हैं। ठीक है, तो मेलपीजियन ट्यूबुल्स किसमें होते हैं? इंसेक्ट में होते हैं। ठीक है, अब इंसेक्ट के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। इंसेक्ट दुनिया का सबसे बड़ा क्लास है, तो मैं एक एग्जांपल कंसीडर कर लेता हूं जो NCERT में लिखा है, कॉकरोच। तो कॉकरोच जब आप पढ़ोगे तब आपको पता चल जाएगा कॉकरोच में excretion किससे होता है बेटा? मेलपीजियन ट्यूबुल से होता है। ओके, अगला भी ऑर्थोपोडा का है, एंटीनल ग्लैंड, या इसको हम बोलते हैं ग्रीन ग्लैंड। तो एंटीनल ग्लैंड या ग्रीन ग्लैंड, ये जो एक्सक्रीटरी वेस्ट ऑर्गन है ना, निकालने वाला, वेस्ट को निकालने वाला ऑर्गन है, ये किसमें होता है बेटा? क्रस्टेशियन में होता है, जैसे प्रॉन्स।
झींगा, झींगा नाम सुना होगा ना, प्रॉन्स, ठीक है। तो इसको एंटीनल ग्लैंड क्यों बोलते हैं? प्रॉन्स के जो एंटीनी होते हैं ना, यहाँ से कॉकरोच में भी एंटीनी होते हैं, तो क्रस्टेशियंस में भी जो प्रॉन्स उसमें एंटीना होते हैं। तो एंटीना के बेस पर कुछ ग्रीन कलर के स्पेशल ग्लैंड होते हैं जो उसमें excretion का काम करते हैं। तो उसके दोनों नाम रख दिए, एंटीना के बेस पर होने की वजह से नाम क्या हो गया, एंटीनल ग्लैंड, और वो ग्रीन कलर का है इस वजह से उसका नाम क्या रख दिया, ग्रीन ग्लैंड। तो ग्रीन ग्लैंड या मैं बोलूं अपना ये एंटीनल ग्लैंड, ये किसमें होता है? तो आप बोल सकते हो एक्वेटिक आर्थ्रोपोडा, पानी में रहने वाले आर्थ्रोपोडा, ठीक है, यानी क्रस्टेशियंस। और जो आपका मेल्पिगियन ट्यूबुल्स है वो किसमें होता है, टेरेस्ट्रियल आर्थ्रोपोडा यानी इंसेक्ट में। ओके, तो ये भी आपका क्लियर होता है। अब यहां पर लिखा नहीं है ज्यादा, इतने ही लिख के छोड़ दिया NCERT वालों ने। अब एक होता है प्रोबोसिस ग्लैंड या सिंगल ग्लोमेरुलस, ये होता है हेमिकॉर्डेटा, यानी इसका एग्जांपल है बेलेनोग्लोसस। अब हम बात करते हैं किडनी की, ठीक है। तो पहले आप इतना देखो, इसमें कोई डाउट आ रहा है क्या बेटा आपको? किसी को भी कोई डाउट आ रहा है क्या? सुजाता, आपका फर्स्ट लेक्चर है बेटा,
Yes sir.
आपको जो भी डाउट है आप मुझसे पूछ सकते हो बेटा। ओके,
Okay sir.
श्रद्धा पाटिल, आपका फर्स्ट लेक्चर है क्या?
Yes sir.
कोई भी डाउट आए बेटा मुझे आप बराबर पूछ के जाओ। ओके,
Okay sir.
Kamakshi, तुम्हाला समजला का?
हो हो समजलं समजलं.
पक्का?
हो हो समजलं.
ओके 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 ओके। जिसको भी डाउट आता है बेटा मुझे आप स्टॉप कर सकते हो, आपके लिए ऐसी कोई रोक टोक नहीं है। आप लाइव क्लास में मुझे रोक सकते हो, सर रुको मुझे ये चीज समझ में नहीं आ रही। अच्छा प्रॉपर दिख रहा है क्या?
नहीं नहीं दिख रहा है।
सगळेला क्लियर दिसला का बोर्डवर? हम्म, तो ये आप, आपने क्या पढ़ लिया बेटा? ये इनवर्टिब्रेट के क्या है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं। जैसे हमें किडनी है ना, तो इनमें किडनी ना होके ये जो मैंने नाम लिख दिया contractile vacuole, protonephridia, flame cell या solenocyte, nephridia, Malpighian tubules, antennal gland, proboscis gland, ये वो सब चीजें हैं जो हमें किडनी काम करती है, ये सब इनमें वो काम करते हैं। तो मोस्ट ऑफ इनवर्टिब्रेट्स में जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो सिंपल ट्यूबुलर फॉर्म में है। लेकिन अगर हम वर्टिब्रेट की बात करेंगे, जैसे कि हम लोग, ठीक है, इसमें सब आते हैं, fish, amphibia, reptile, birds, mammals, तो उनमें ये जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो क्या है, कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर फॉर्म है, जिसको हमने नाम क्या दे दिया है बेटा, किडनी। ओके, तो अगर मैंने किडनी बोला है तो मैंने सिर्फ किडनी लिख के छोड़ दिया यहां पर, यानी ये किडनी किसमें excretion करेगा, वर्टिब्रेट्स में। अब यहां पर सिर्फ किडनी से काम नहीं चलेगा बेटा, आपको ये भी पता करना चाहिए या आपको ये पता होना चाहिए कि किडनी का एवोल्यूशन कैसे हुआ, कितने टाइप की किडनी है, ठीक है। तो देखो मैं आपको बता रहा हूं, किडनी के बारे में कि किडनी का अगर आप ओरिजिन देखोगे तो किससे होता है बेटा, मीजोडर्म से होता है।
Kidney is originated from mesoderm. जैसे मेरी पूरी पूरी बॉडी की अगर आप बात करोगे तो मैं किससे बनाऊं? मेरे कुछ ऑर्गन्स एक्टोडर्म से बने हैं, कुछ मीजोडर्म से बने हैं और कुछ एंडोडर्म से बने हैं। यानी अगर कोई भी ऑर्गेनिज्म पूरे का पूरा किससे बनता है? थ्री जर्म लेयर से बनता है। जो ट्रिप्लोब्लास्टिक मैं उसकी बात कर रहा हूं। तो मुझे आप अगर पूरा सिर से लेके पैर की उंगली तक अगर आप देखोगे, पूरे बॉडी में जितने ऑर्गन्स हैं वो या तो एक्टोडर्म से बने हैं या मीजो से बने हैं या एंडो से। कुछ एक्टो से बने हैं, कुछ मीजो से बने हैं, कुछ एंडो से बने हैं। ठीक है, इतनी सी बात क्लियर है क्या? तो ऐसे ही मैं आपको बता रहा हूं कि जो किडनी है वो किस जर्म लेयर से बना है। तो आज से आपका जवाब क्या हो जाएगा बेटा?
Mesoderm.
Mesoderm. इसमें कोई दिक्कत है क्या? हार्ट भी तो हमारा मीजोडर्म से बना था, किडनी भी किससे बना है? मीजोडर्म से। अब मीजोडर्म के किस पार्ट से बना है? मीजोडर्म से तो मेरा हार्ट भी बना है। तो आप ये कैसे पता करोगे सर मीजोडर्म के किस पार्ट से हार्ट बन रहा है, मीजोडर्म के किस पार्ट से किडनी बन रहा है? तो मैं आपको बता रहा हूं, मीजोडर्म का एक पार्ट होता है मीजोमियर। क्या होता है बेटा? मीजोमियर। इसी मीजोमियर से आपकी किडनी बनी है। सोचो, kidney is originated from mesomere of mesoderm of germ layer. हम सबकी किडनी मीजोडर्म के किस पार्ट से बनी है, या मैं ऐसे बोल सकता हूं हमारी किडनी मीजोडर्म के जिस पार्ट से बनी है उस पार्ट को बोलते हैं बेटा मीजोमियर। समझ गए ना? बहुत टफ क्वेश्चन है, आजकल कम आता है, लेकिन आपका एक बार कम से कम सुना हुआ होना चाहिए। ठीक है, तो मैं अगर किडनी के टाइप करना चाहूं यहां पर, तो पहला किडनी हो जाएगा आपका आर्की नेफ्रोज, या इसी को हम बोलते हैं बेटा होलोनेफ्रोज। सिर्फ नाम लिख के छोड़ना है, या इसको बोलते हैं आर्की नेफ्रिक किडनी या होलोनेफ्रिक किडनी। यानी इसमें क्या होता है, ये हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है कि पूरा का पूरा जो किडनी है वो एंटायर मीजोमियर से बना है। इसका नाम है होलोनेफ्रोज। होलो मतलब होता है पूरा। इसका सिर्फ एग्जाम्पल पूछा है कभी कभी। आप जब भी कोई से भी क्वेश्चन सॉल्व करोगे, किसी भी ब्रांड के करोगे, बुक्स के करोगे, तो आपको ये क्वेश्चंस मिलते रहते हैं। मैं नहीं चाहता कि ये क्वेश्चन आपको ऐसे लगे कि आपने सुना ही नहीं है कभी। तो आर्की नेफ्रोज या होलोनेफ्रोज किडनी पता है किसमें होता है? कोई बता सकता है क्या? लार्वा ऑफ साइक्लोस्टोम।
साइक्लोस्टोम अभी आपको समझ में नहीं आएगा। साइक्लोस्टोम जब आप किंगडम एनिमिलिया पढ़ोगे तो आप समझ जाओगे। साइक्लोस्टोम में आता है हैगफिश, मिक्सिन का नाम सुना हो जिसने। तो जो आपका साइक्लोस्टोम है उसके लार्वा में, यानी एडल्ट साइक्लोस्टोम में नहीं है होलोनेफ्रिक किडनी। होलोनेफ्रिक किडनी सबसे पुराने टाइप की किडनी है, मतलब किडनी जब दुनिया में बनी होगी ना तो सबसे पहले ऐसी वाली किडनी बनी होगी। हमारी जैसी किडनी आते आते तो लाखों साल लग गए बेटा, सबसे पहले इस टाइप की किडनी बनी होगी। तो मैंने इसका नाम ही रख दिया आर्की, मतलब प्राचीन, पुरातन, प्रिमिटिव, ठीक है। तो इसका एग्जांपल क्या हो जाएगा, लार्वा ऑफ साइक्लोस्टोम, मतलब हैगफिश का लार्वा। आप यहां पर लिख सकते हो बेटा मिक्सिन हैगफिश। बस एक बार रीडिंग करके छोड़ना, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। दूसरा किडनी बना इसके बाद प्रोनेफ्रोज, प्रोनेफ्रोज किडनी बना। प्रोनेफ्रोज किडनी, देखो ये नाम कैसे रखे जाएंगे, प्रोनेफ्रोज, मीजोनेफ्रोज, मेटानेफ्रोज। अगर कोई किडनी मीजोमियर से बनी है, पहली बात तो मैं आपको बता चुका हूं, अगर कोई किडनी मीजोमियर, मान लो चलो ये मेरा मार्कर क्या है, मीजोमियर है पूरा का पूरा, जो किडनी मीजोमियर के ऊपर वाले हिस्से से बनेगी उसको बोलेंगे हम प्रोनेफ्रोज या हेड किडनी। जो किडनी मीजोमियर के मिडिल पार्ट से बनेगी, बीच वाले पार्ट से बनेगी, उसको हम क्या बोलेंगे, मीजोनेफ्रोज। और जो किडनी मीजोमियर के निचले हिस्से से बनेगी उसको हम बोलेंगे मेटानेफ्रिक किडनी। समझ गए, ये नाम आएंगे प्रोनेफ्रिक किडनी, मीजोनेफ्रिक किडनी और मेटानेफ्रिक किडनी। इसमें बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। वो ये बताता है कि मीजोमियर के किस पार्ट से बना है, ऊपरी वाले पार्ट से बना है कि बीच वाले पार्ट से बना है कि नीचे वाले पार्ट से बना है, ठीक है। तो पहला है अपना प्रोनेफ्रोज, दूसरा है प्रोनेफ्रोज, यानी प्रो मतलब पहले, तो ये मीजोमियर के किस पार्ट से बना होगा, अपर पार्ट से, एंटीरियर पार्ट से बना होगा। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा बेटा एडल्ट साइक्लोस्टोम, एडल्ट साइक्लोस्टोम, यानी साइक्लोस्टोम के लार्वा में क्या थी, आर्कीनेफ्रिक किडनी। लेकिन एडल्ट साइक्लोस्टोम में कौन सी किडनी है बेटा, प्रोनेफ्रोज या प्रोनेफ्रिक किडनी। और दूसरा एग्जांपल हो जाएगा टैडपोल लार्वा ऑफ फ्रॉग। ये क्वेश्चन भी बेटा आ चुका है, आप पुराने पेपर से जब देखोगे ना तो वो पूछता है एम्ब्रियोनिक फ्रॉग, चलो टैडपोल क्या लार्वा है ना, लार्वा मतलब एम्ब्रियोनिक कंडीशन मान के चल सकते हो आप फ्रॉग की, एडल्ट फ्रॉग की बात नहीं कर रहा हूं मैं। तो एडल्ट फ्रॉग और सॉरी लार्वा ऑफ फ्रॉग और एडल्ट ऑफ साइक्लोस्टोम, इनकी किडनी कैसी है बेटा, प्रोनेफ्रिक किडनी है। तो सोचो दुनिया में पहले ऐसी किडनी बनी होगी, मतलब ये एनिमल्स बने होंगे, उनसे अच्छी किडनी ये है, तो ये चीजें बनी होंगी। इसके बाद अगला किडनी आएगा, ये पहले वाले हिस्से से बना, ये तो हाइपोथेटिकल कंसेप्ट है, इसको बोलेंगे मीजोनेफ्रोज। ये भी पूछा जाता है बेटा, किंगडम एनिमेलिया में पूछ लेते हैं। मीजोनेफ्रिक किडनी मतलब मिडिल किडनी, मतलब ये मीजोमियर के बीच वाले हिस्से से बना होगा। इसका एग्जाम्पल होगा, देखो यहाँ पे फ्रॉग का आ, लार्वा है, एडल्ट फ्रॉग नहीं है, तो इसके बाद ये किडनी किसमें आई होगी? एडल्ट फ्रॉग में। क्योंकि फिश को लार्वा नहीं होता बेटा, एक दो एक्सेप्शन छोड़ दिया जाए तो मछलियों को लार्वा नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर मैंने मछलियों के लार्वा नहीं लिखे थे। तो जो मीजोनेफ्रिक किडनी है वो किसमें होगा बेटा? फिश में होगा और एम्फीबियंस में होगा। अब एम्फीबिया तो ये भी है फ्रॉग, लेकिन जो आपका प्रोनेफ्रिक किडनी था वो एम्फीबियंस के लार्वा में था, और ये जो मीजोनेफ्रिक किडनी है ये एडल्ट एम्फीबियन में है। यानी जमीन पर जो बेडुक मेढक घूमता है ना, उस मेढक में कौन सी किडनी होगी बेटा? कोई बताएगा मुझे? मीजोनेफ्रिक किडनी। और जो पानी के अंदर मेढक का लार्वा होता है उसमें कौन सी किडनी रहती होगी?
Pro
प्रोनेफ्रिक किडनी। ठीक है, इसके बाद जो लास्ट किडनी बनी ड्यूरिंग एवोल्यूशन, जैसे हम में भी है, उसको बोलते हैं मेटानेफ्रिक किडनी। मेटानेफ्रिक किडनी या मेटानेफ्रोज भी आप बोल सकते हो। ये किसमें बन जाएगी बेटा? जो बच गए, बच क्या गए? एम्फीबिया के बाद क्या आएगा? रेप्टाइल्स, फिर आएगा बर्ड्स, और फिर आएंगे हम मैमल्स। तो हम सबकी किडनी एक जैसी है, किस किस की? रेप्टाइल्स, बर्ड्स एंड मैमल्स। अब आप खुद ही सोचो, हम तीनों की किडनी एक जैसी है तो हम तीनों ज्यादा करीब रिश्तेदार हुए कि नहीं हुए? हम में रिलेशन बहुत क्लोज होना चाहिए देन फिश एंड एम्फीबिया। आप अगर मैमल्स को कंपेयर करोगे तो मैमल्स किससे मैच करेगा ज्यादा? बर्ड से करेगा, रेप्टाइल से करेगा, देन फिश एंड एम्फीबिया, क्योंकि दूर के रिश्तेदार हैं। देखो हम तीनों की किडनी एक जैसी है, सांप और छिपकली की, कबूतर, Bhargava Sir, गाय भैंस बकरी लायन टाइगर, हम सबकी किडनी कैसी है? मेटानेफ्रिक किडनी है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछने, पूछा जाने वाला है वो क्या पूछेगा वो आपसे? ह्यूमन की किडनी, सबको पता है किडनी होती है, वो पूछेगा human kidney is pronephric, mesonephric, metanephric.
Metanephric,
Very good, बता पाओगे? अच्छा, फिश की कैसी होगी? जो रोहू मछली आप खाते हो ना, अभी बरसात का टाइम है, लोग बहुत मछलियां खाएंगे, मैं तो नहीं खाता, तो फिश में कौन सी किडनी होने वाली है?
mesonephric,
very good. और फ्रॉग में?
Mesonephric.
Very good very good very good. हम्म रोहित भाई, फ्रॉग के लार्वा में कौन सी किडनी है?
प्रोनेफ्रिक।
वाह यार, क्या जवाब दे रहे हैं। आ, आप बताओ, एडल्ट साइक्लोस्टोम में कौन सी किडनी है? सुजाता,
Pronephric.
देख के बता रहा हूँ कितना अच्छे से आपको याद हो गया है यार, शानदार, वेरी गुड। अच्छा ये बताओ, साइक्लोस्टोम के लार्वा में कौन सी किडनी है? श्रद्धा पाटिल, मैंने देखने का पूरा चांस दिया है सुजाता, श्रद्धा सॉरी। ये है बेटा, ये आर की नेफ्रो क्या होलोनेफ्रिक, बिल्कुल याद नहीं करना है। क्वेश्चन जो आए पूछे जा चुके हैं, पता है कौन सा पूछा जा चुका है? ये और ये और ये, ये तीन क्वेश्चन आपको याद रखना है। यानी फ्रॉग के लार्वा में प्रोनेफ्रिक किडनी है, फिश और एम्फीबिया एडल्ट में, मछली में लार्वा होते नहीं तो मुझे एडल्ट ही बोलना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर मेढक का लार्वा था, यहाँ पे एडल्ट मेढक हो गया। तो फ्रॉग, आप किंगडम एनिमेलिया में आप पढ़ोगे कि नहीं पढ़ोगे, तो वहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि नहीं बनेगा, आपको लगेगा आउट ऑफ सिलेबस चले गए, लेकिन ये क्वेश्चन वहाँ से क्रिएट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, कोई भी दिक्कत है तो मुझे बोलो। श्रेया भेरे, क्लियर?
Yes sir.
स्क्रीनशॉट चाहिए क्या?
Yes sir.
Take the shot, take shot.
Yes sir.
मजा आ रहा है क्या, बोर हो रहे हो? होलोनेफ्रिक अदिति आज देख के बोल रहे हैं। हाँ लोग सही कह रहे हो तुम। हम्म, यस पाटिल सही है। क्रस्टेशियन में एंटीनल ग्लैंड मैं आपको अभी दिखा दूँगा ना। ट्यूबुलर मतलब ट्यूबुलर सिस्टम है, सिंपल ट्यूब्स के बने होते हैं ये। कोई भी चीज है मोस्टली वो ट्यूब से ही बनी आलोक। हम्म, तो मैं आगे बढ़ू डिम्पल, आगे बढ़ू।
Yes sir.
हम्म, इसमें जिसको भी लगता है इधर से ये वाला शॉट लेना तो ये ले सकते हैं आप।
Yes sir.
ये वाला ले लिया था आप लोगों ने,
No sir.
ये सगड़ेला दिसला का प्रॉपरली कहाँ तक लेना है बेटा देख लो, और इसको आप जूम करते पढ़ते रहना घर पे। ले लो बेटा, इसका भी शॉट ले लो।
आगे चलूं।
Yes sir.
अब ये तो क्या था, जो डिफरेंट एनिमल ग्रुप्स हैं उनमें कौन कौन से एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं, तो NCERT में जो लिखा है मैंने उसको पूरा फॉलो किया है और कुछ जो एक्स्ट्रा नॉलेज आपको दे सकता दे दी, देने को बहुत कुछ था लेकिन जो क्वेश्चंस आते रहते हैं वो मैं छोड़ता नहीं हूं, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम। अब जो पढ़ाऊंगा वो सिर्फ इंसान का होगा, मानुष का होगा। अब आप बात नहीं करोगे सर क्रस्टेशियन में क्या था, कॉकरोच में क्या था, अब हमको बात नहीं करनी है क्योंकि अब मैं स्टार्ट कर रहा हूं ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम। मतलब आप ऐसा मान के चलो आप Bhargava Sir का या यश पाटिल का एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ने वाले हो, ओके। अब बच्चे इसमें बुरा तो नहीं मानेंगे सर मेरा नाम क्यों नहीं लिया। जो जो क्लास में अभी बैठा है ना वो सब अपना अपना एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ने वाले हैं बेटा। ये प्रॉपर दिख रहा है क्या सभी को? और जूम करूं क्या? बोलो बेटा, कट तो नहीं रहा है कुछ भी?
नहीं सर, कुछ नहीं कट रहा।
ओके ओके, मैंने आ, लिख के रख लिया क्योंकि टाइम बच जाता है बेटा। क्या होता है फिर मुझे लिखने में उतना ही टाइम जाता है तो लेक्चर का ड्यूरेशन बढ़ जाता है, ठीक है। पूरे NCERT के पॉइंट्स हैं, ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है जो आपको बहुत टफ है, NCERT से रिलेटेड है। अगर एक्स्ट्रा भी मैंने बताया तो वो उसकी लाइन से क्वेश्चन निकलने के चांसेस होते हैं। तो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, यानी क्लास में जितने बच्चे हैं वो अपना अपना एक्सक्रीटरी सिस्टम पढ़ने वाले हैं। तो वही पूरी कहानी है कि ये जो फोटो है ये भी NCERT में बना हुआ है बेटा, आप देख सकते हो। आप अगर हो सके तो NCERT की बुक को लेके बैठा करो। हम जो यहाँ पर पढ़ते हैं वो सब आप बुक में भी साथ में अंडरलाइन कर सकते हैं, टिक कर सकते हैं कि सर क्या पढ़ाने वाले हैं, एक्चुअली चल क्या रहा है। कई लोगों को पता ही नहीं चल क्या रहा है। अगर आपके सामने बुक्स होंगे तो आपको कम से कम ये पता रहेगा, अच्छा सर इस टॉपिक के, इस पर्टिकुलर पैराग्राफ के बारे में बात कर रहे हैं। नहीं तो क्या होगा भैया, क्या चल रहा है, फॉग चल रहा है, ऐसे ही होने वाला है कि नहीं। तो अगर आपके पास NCERT तो प्लीज उसको रखा करो, उसको बैठ के, तो आपको अच्छा लगेगा। तो ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम किस किस चीज से बना है? तो human excretory system consist of one pair kidney, One pair ureters, one urinary bladder and one urethra. इन्हीं चीजों से मिलकर बनाए कि नहीं बनाए? दो किडनी है बेटा, दो यूरेटर है, एक यूरिनरी ब्लैडर है और एक क्या यूरेथ्रा है। अब इनमें से हम, हमको सबको एक एक करके पढ़ना है। तो आज मैं किडनी के जो जनरल फीचर्स है वो बता दूंगा। कल के लेक्चर में हम किडनी को पूरा अंदर से काट के देखेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, ऐसे बीच से काटूंगा, ऐसे वर्टिकली खड़े में काटूंगा और आधा हिस्सा काट के फेंक दूंगा, और आप देखना किडनी अंदर से कितनी प्यारी लगती है। मैं कल दिखाऊंगा ये, ठीक है। तो आज हम जो जनरल पॉइंट्स हैं जो आपको याद भी करना चाहिए, क्वेश्चंस भी आते हैं, NCERT के लाइंस में से मैंने पॉइंट्स निकाल दिए। तो सबसे पहले क्वेश्चन तो ये बनेगा कि किडनी को लैटिन में क्या बोलते हैं? रीन। किडनी इंग्लिश वर्ड है बेटा, लैटिन में क्या बोल देंगे उसको? रीन। तो किडनी से रिलेटेड जितने भी टर्म्स बनेंगे उन सब में रीन लगा होगा, जैसे renal artery, renal vein, renal function, function test, ये सब ऐसे रीनल लगा तो आप समझ जाना कि किडनी से रिलेटेड बात चल रही है। ओके, तो सबसे पहले क्वेश्चन बनेगा ओरिजिन। आप पढ़ चुके हो बेटा ओरिजिन। ओरिजिन कैसा होता है इसका? मीजोडर्मल होता है। मैं पहले ही बता चुका हूं आपको किडनी का ओरिजिन कैसा होता है, मीजोडर्म। और हार्ट का भी कैसा होता है, मीजोडर्म। मैं दोनों के नाम क्यों साथ में ले रहा हूं? क्योंकि हार्ट का बहुत कुछ किडनी से आपको याद करने में मदद कर देगा, ठीक है, क्योंकि हार्ट के जो मेजरमेंट्स हैं वो किडनी से लगभग मैच कर जाते हैं, तो आपको याद करने में आसानी हो जाएगी, इसलिए मैं बार-बार हार्ट का जिक्र कर रहा हूं। ओके, तो किडनी का ओरिजिन कैसा है अभी कभी याद करो बेटा, साथ में याद करो। श्रेया भेरे बोलो जल्दी से, origin of kidney is
Mesodermic.
mesoderm. कभी बोलोगी इस बात को कि फिर से याद करना पड़ेगा? आज याद कर लो। आज कितनी है?
Yes.
छह, छह जून है, अब मरते दम तक नहीं भूलना है किसी को भी। किडनी का ओरिजिन कैसा होता है? मीजोडर्मल। नंबर कितने होते हैं बेटा? ये भी कोई क्वेश्चन है क्या? कितना होता है नंबर किडनी का? वन पेयर, एक और दो। आप वन पेयर बोलो या बोलो टू, ये कोई ऐसा मतलब रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल है। तो नंबर कितना हो जाएगा? टू या वन पेयर। अगर आपको पेयर में आंसर देना है तो आपको वन पेयर बोलना पड़ेगा और डायरेक्ट नंबर पूछेगा तो टू।
One pair.
ठीक है शैलेश, बहुत टफ पॉइंट है क्या ये?
नहीं सर।
<laughs> नहीं तो बोलोगे सर ने तो पता नहीं आज तो बहुत मजेदार पढ़ा दिया, नंबर ऑफ किडनी इज टू, वाह यार सर मजा आ गया। <laughs> ओके, अब हम कलर की बात करते हैं। तो कलर कैसा होता है बेटा? रेडिश ब्राउन कलर का होता है। NCERT के पॉइंट है बेटा, ये आएंगे क्वेश्चन। मैं भले ही आपसे मजाक में बात कर रहा हूं, बट ये क्वेश्चन बनेंगे। किडनी का कलर कैसा होता है? Reddish brown. अब इमेजिन कर लो बेटा, रेडिश और ब्राउन को मिक्स करके देख लो कैसा दिखेगा। ख्वाबों में सोच लो ना कैसा होगा। सब लोगों ने इमेजिन कर लिया क्या? तनिषा इमेजिन हो गया?
Yes sir.
Sujata reddish brown सोच लो दिमाग में कैसा होगा। श्रद्धा पाटिल इमेजिन कर लिया?
Yes sir.
Reddish brown मतलब कैसा दिखेगा ये आप सोच लो सिर्फ। चलो तो ये हो गया कलर, आज की बात मत भूलना, ठीक है। अब हम बात करते हैं साइज की। तो NCERT में साइज क्या लिखा हुआ है बेटा? 10 से 12 सेंटीमीटर तो होती है इसकी लंबाई। देखो ये ये आपको लंबाई दिख रही है। किडनी की लेंथ कितनी होती है? 10 से 12 सेंटीमीटर। और किडनी की जो विड्थ है, चौड़ाई है, वो कितनी है? 5 से लेके 7 सेंटीमीटर। और जो इसकी मोटाई है, मोटाई मतलब थिकनेस, अब वो थिकनेस थ्री डी में आप ऐसे देखोगे कितनी मोटी है किडनी, तो कितनी मोटी है? 2 से 3 सेंटीमीटर। ये NCERT की वैल्यू है, आप इसको याद कर लेना। लेकिन ये डेटा आप भूल जाओगे बेटा, याद करोगे और भूल जाओगे। तो इससे अच्छा मैं आपको क्यों बताता, हार्ट के मेजरमेंट्स याद करो। हार्ट की लेंथ कितनी थी? 12, चौड़ाई कितनी थी?
Nine six.
9, मोटाई कितनी थी? 6। तो 12 इंटू नाइन इंटू सिक्स किसकी थी? हार्ट की। अब आप मुझे बताओ, NCERT का ये डेटा को हम कन्वर्ट कर सकते हैं ना याद करने के लिए। 10 से 12 को मैं क्या मान लेता हूं? 12 सेंटीमीटर। तो किडनी की लंबाई कितनी है? 12 सेंटीमीटर। 5 से और 7 सेंटीमीटर चौड़ाई, इसका एवरेज कितना निकल के आएगा? 6। 7 और 5 12, 12 का हाफ कितना हो जाएगा? 6। तो 6 मैंने क्या मान ली? चौड़ाई। और 2 और 3 का अगर आप एवरेज निकालोगे तो 2.5 आएगा, बट आप 3 मान लो, तो आपको याद करना आसान हो गया। 12 इंटू सिक्स इंटू थ्री, ये मेजरमेंट किसके हैं? किडनी के। जबकि हार्ट के कितने थे? 12 इंटू नाइन इंटू सिक्स।
सिक्स
वैसे ही है, इसको क्या करना है? 12 के बाद 9 ना करके 6 कर देना। 12 मतलब हाफ हाफ करना है किडनी में, 12 का आधा 6, 6 का आधा 3 हो जाएगा। मेजरमेंट्स आपको याद कि नहीं हो जाएगा?
Yes sir.
हो गए।
अब जिन लोगों को लगता है सर हार्ट का कैसे याद होगा, तो एक मतलब शायरी अंदाज में बात कर रहा हूं, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं। दिल दे के 12 बज जाते हैं। जो आशिक लोग रहते हैं ना, बोलते हैं ना दिल दे दिया उसके तो 12 बज गए। तो दिल दे के 12 बजेंगे तो हार्ट की लंबाई कितनी मानना है आपको? 12 सेंटीमीटर। और हार्ट किडनी का भाई है ऐसा मान के चलना, तो किडनी की भी लंबाई कितनी हो जाएगी? 12।
ठीक है, बारह का फिर आधा, फिर आधा, आप ऐसे कर सकते हो। बताओ इस ट्रिक से याद होगा कि नहीं होगा रोहित?
यस सर, हो जाएगा।
बस दिल दे के आपको बारह बजाना है, सिर्फ ये ट्रिक के लिए है, इसका रियल में किसी चीज से लेना देना नहीं है। आप उस पर केस कर दोगे सर ने बोला था, ऐसा कुछ नहीं। डिस्क्लेमर बोलते हैं ना पिक्चर शुरू होने के पहले, ये सिर्फ आपको याद करने के लिए महज एक छोटा सा फनी प्रयास है मेरा। समझे कि नहीं समझे? नहीं बोलोगे सर ने बताया था बारह बज जाएँगे। <laughs> इस पे क्या आ गया ये, एक मिनट देखो। ओके चलो बेटा, अब हम बात करते हैं, साइज हो गया, अब हम बात करते हैं वेट की, वजन कितना होता है। हार्ट से ही कंपेयर करो, हार्ट का वेट कितना था, NCERT में लिखा है
Two fifty.
Fifty.
250 ग्राम लिखा है, NCERT में लिखा है 250 ग्राम लिखा है, 300 भी आप मान सक-, मान सकते हो, क्योंकि मेल में 300 का हार्ट होता है, 300 ग्राम का, और फीमेल में होता है 250 ग्राम का, बट आप 250 मान लो 300 मान लो, फर्क नहीं पड़ता है, उसका आधा कर दो।
Two fifty.
तो NCERT ने इसका वेट कितना लिखा है, 120 से लेके 170 ग्राम रेंज है बेटा। किसी का 120 होगा, किसी का 130 होगा, किसी का 120 से 170 के बीच की रेंज है। अगर आप 120 और 170 का एवरेज निकालोगे तो कितना हो जाएगा ये 290, 290 का हाफ कितना हो जाएगा 145। तो एवरेज 150 ग्राम की किडनी हुई कि नहीं हुई?
हाँ सर।
अगर हार्ट 300 ग्राम का था तो उसके आधा हो गया ना किडनी, तो आपको तो किडनी हार्ट से कंपेयर करना है और आधा आधा करना है। वहां पे देखो 12 9 6 था, यहाँ पे 12 का आधा 6 फिर 3, ऐसा मान के चलना है। तो जरूरी नहीं बेटा कि ऐसा ऑप्शन दे, NCERT में भले ये लिखा है, वो ऐसा नहीं, वो 150 ग्राम भी बोलेगा। वो कैसे ऑप्शन देगा, human kidney weight is, weight of human kidney is, वो देगा आपको 150 ग्राम, 100 ग्राम, 200 ग्राम, 250 ग्राम। क्या आंसर हो जाएगा श्रेया Pawar?
Two fifty.
150 ग्राम हो जाएगा क्या नहीं हो जाएगा इस कंडीशन में?
One fifty.
Yes sir.
या आप सोचो कि सर ऐसा ऑप्शन क्यों नहीं आया, तो थोड़ा सा अपने को ये भी चलाना होता है ना, सिर्फ रट्टा मार लोगे तो आप अपने आप को लाइन में सबसे आगे नहीं रख पाओगे। ये बहुत ज्यादा कंपटीशन है बेटा आज के टाइम में, लेकिन अगर आपको आगे बढ़ना है तो रफ्तार में सबसे तेज चलना होगा और लाइन में सबसे आगे खड़ा करना होगा। नहीं आप पढ़ते हो, सभी पढ़ते हैं, 120 से लेकर 170 ग्राम होता है, सभी को पता है बेटा इंडिया में। अब वो यहाँ से क्वेश्चन किस फॉर्म में पूछेगा वो ऑप्शन को सिलेक्ट करना आप पे डिपेंड करता है, समझ गए ना। तो एवरेज रेंज कितनी है इसकी, 120 से 170 ग्राम।
अब हम बात करते हैं शेप की। शेप कैसा होता है, दिखने में कैसा होता है। तो देखो जरा यहाँ पे देखो कैसा दिख रहा है बेटा,
बीन शेप दिख रहा है।
Bean.
बीन शेप दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? बस तो लिख दो बीन शेप्ड होता है।
Yes sir.
कैसा होता है? बीन शेप्ड होता है। आ, अब और भी आगे बात करता हूं मैं आपसे, रुको जरा। हम्म, मैंने सबको सरफेस के बारे में बताता रहता हूं तो लोगों को लगता है सर बहुत दिमाग चाट रहते हैं, एक ही बात बार बार क्यों बोलते हैं। जरूरी है बेटा, क्योंकि एक बच्चे को भी अगर समझ में नहीं आया तो टीचर सेटिस्फाई नहीं होता है। आपको लगता है सर एक ही बात को बार बार क्यों बोलते हैं, बोलना पड़ता है बेटा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कोई भी बच्चा ऐसा नहीं रहना जिसको समझ में नहीं आए, नहीं तो फिर पढ़ाने का मतलब क्या है। मुझे हर एक बच्चे पे काम करना है। तो अगर मैं आपके सामने खड़ा हो जाऊं तो ये मेरा कौन सा सरफेस है, आगे वाला वेंट्रल, और ये पीछे वाला कौन सा है, Dorsal.
Dorsal.
आप वेंट्रल को एंटीरियर भी बोल सकते हो, आगे से है ना ये आगे की तरफ, और पीछे वाला क्या है, पोस्टीरियर। तो पोस्टीरियर और डोर्सल इंसानों में एक ही चीज का मतलब होगा। पीछे को हम क्या बोलेंगे, पीछे वाला पोस्टीरियर या डोर्सल, और आगे वाले को हम क्या बोलेंगे, वेंट्रल या एंटीरियर। तो सोचो, अब कैमरे में मेरा सिर्फ इतना फोटो आ रहा है, तो मेरी ये किडनी इस तरफ की, मैं यहाँ पे लगा के बता रहा हूँ, नीचे होती है बेटा, ठीक है ना, एब्डोमिनल कैविटी में होता है। ये मेरी किडनी है, ये राइट साइड की किडनी है बेटा, अपने अपने नाम मत पढ़ना। अच्छा, ये किडनी की कौन सी, ये राइट साइड की किडनी है बेटा, तो ये कौन सी सरफेस है इसकी, वेंट्रल या Dorsal,
Ventral.
Anterior.
Anterior या
Ventral.
Ventral. और ये कौन सी है,
Dorsal.
Posterior. Posterior.
Posterior या,
Dorsal.
Dorsal.
ठीक है। अब ये राइट साइड की किडनी है, ये मेरा राइट है, आपको वहां से लेफ्ट लगेगा पर ये राइट मेरा। इस तरफ की किडनी निकाली तो उसके लिए भी क्या हो जाएगा, वेंट्रल और पीछे वाली डोर्सल, ठीक है। अब जरा सोचो, आपने एक मीडियल सरफेस का नाम सुना होगा, तो अगर आप मेरे बॉडी को बीच में से कट करोगे, यानी ये मेरी बॉडी की मिड लाइन है बेटा, ऐसे ये मेरे बॉडी की क्या है, मिड लाइन है, ठीक है। तो अगर आप मोबाइल को अकेले की बात करोगे तो अकेले मोबाइल की ये क्या हो जाएगी, लेटरल सरफेस, और ये भी क्या हो जाएगी, लेटरल सरफेस। ये हो जाएगी सुपीरियर मतलब ऊपर वाली, और ये हो जाएगी इंफीरियर नीचे वाली, ये वेंट्रल और ये डोर्सल। अगर आप अकेले इंडिपेंडेंट मोबाइल की बात करोगे तो, अब मैंने आपको क्या बोला, ये मोबाइल मेरे राइट साइड की किडनी है, दाएं तरफ की किडनी है, ठीक है, और ये मेरी मिड लाइन है। तो मैंने यहां से, अब मैं यहाँ पर लंग्स होते हैं हालांकि समझाने के लिए बता रहा हूँ क्योंकि नीचे का पार्ट मेरा कैमरे में दिख नहीं रहा है। तो ये मेरी किडनी है पेट वाले हिस्से में, सोचो जरा, तो मैंने राइट साइड की किडनी उठा ली, तो राइट साइड की किडनी को ये वेंट्रल सरफेस है, पीछे वाली क्या है, डोर्सल सरफेस है, ये सुपीरियर सरफेस है, ये इंफीरियर सरफेस है, ये क्या हो जाएगी, ये लेटरल हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी बेटा, ये वाली लेटरल, और ये जो सरफेस है राइट साइड की किडनी की जो सरफेस आपके बॉडी के अंदर की तरफ है, मिड लाइन की तरफ, उसको हम क्या बोल देंगे? मीडियल सरफेस। क्या बोलेंगे बच्चों?
Medial surface.
Medial surface. इसमें कोई डाउट आ रहा है क्या तुमको? हाँ या ना?
ना।
ठीक है, अब देखो मैं आपको बता रहा हूं, ये किडनी आपकी राइट साइड की लेफ्ट साइड की है, तो ये जो किडनी है आपकी ये, तो ये उसकी कौन सी सरफेस हो जाएगी बेटा?
ना।
लेटरल सरफेस होगी कि नहीं होगी? राइट साइड की किडनी की ये Lateral surface होगी और लेफ्ट साइड की किडनी की ये क्या हो जाएगी?
Yes sir.
लेटरल सरफेस हो जाएगी। लेकिन राइट साइड की किडनी की ये कौन सी सरफेस होगी बेटा? ये वाली
Middle. Middle.
Middle.
Medial, middle नहीं बेटा, मीडियल बोलते हैं, मिडिल नहीं, मीडियल। दिख रहा है क्या बेटा आपको? ये बाहर चला गया, कट गया, सॉरी, कोई बात नहीं।
Sir दिख रहा है।
दिख रहा है क्या?
नहीं सर दिख रहा है। हाँ सर।
मैं ही अंधा हो गया यार, मुझे ही नहीं दिख रहा है यार कैमरे पे। बहुत जल्दी पता मैं कैसा हो जाऊंगा, कौन आलोक ऐसे करने वाला हूं, क्योंकि सच में पढ़ते पढ़ते अंधा हो गया। लोग पढ़ते पढ़ते पागल होते हैं, पागल तो ठीक है, वो पागलपन तो चलता ही रहता है, अंधा भी हो गया मैं तो। और आजकल के बच्चे वेब सीरीज देख देख के अंधे हो रहे हैं, और हमारे टाइम के लोग पढ़ पढ़ के अंधे हो रहे हैं। मैंने अपनी तारीफ कर दी, अंधे दोनों हो रहे हैं, दोनों के अंधे होने का तरीका अलग है। तो आप सबको जो स्पेक्स लगाए, सच सच बताना, पढ़ाई करने से लगाया क्या टीवी देखने से लगाए, मोबाइल देखने से लगाए?
सर मेरे को बचपन से।
हम्म, बाकी के बच्चा पार्टी बोलो।
मेरे को
सर मुझे है ही नहीं।
सर मैं पढ़ाई करके लग गया।
हम्म, बहुत सच बोला आपने बेटा। और जिन लोगों को नहीं लगा है उनको आगे चल के लग जाएगा। डॉक्टर का लोग कैसा होता है, चश्मा लगाओ, बाल झड़ गए हो, टकले टकले, डॉक्टर तेरे नाम बन के नहीं घूमते बेटा, समझ रहे हो? इसलिए अगर मेरे कम बाल हैं तो बोलो कैसा लुक लगेगा ऐसा, अच्छा बोलो अच्छा। <laughs>
अच्छा ब्यूटीफुल।
अरे इतनी तारीफ, यू कौन था?
मैं था सर।
अरे मैं तो बकरी बोलती, नाम बोला करो, मेरे हाथ में मोबाइल नहीं है। मैं, मैं कौन हूँ?
यश।
हाँ ये बोलो ना, यस था। अब मैं से बाकी बच्चे पहचान गए थे कौन था। मेरे हाथ में फोन भी नहीं है, मैं सोचता माइक किसका ऑन हुआ है। मैं अब कई लोग बोलते ना सर मैं, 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 तो बकरी करती मैं, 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 मैं। आपको क्या बोलना है? यस पाटिल। तो कौन था अभी? पाटिल साहब थे अपने। चलो, तो ये जो किडनी की लेटरल सरफेस है वो कैसी होती है बेटा? कॉन्वेक्स। चाहे आप इस तरफ को फॉलो करो, कंसेप्ट कभी रॉन्ग नहीं हो सकता है बेटा। एक पिक्चर थी ना, डोंग कभी रॉन्ग नहीं होता है, वैसे ही है। तो lateral surface of kidney is convex, while जबकि medial surface of kidney is concave. Medial surface कैसा है बेटा? कॉन्केव है, ये अवतल बोलते हैं हिंदी में।
कॉन्केव। ये है आपकी कॉन्वेक्स मतलब उत्तल सरफेस, उत्तल बोलते हैं हिंदी में, बहुत दिनों बाद मैं ये नाम लेने में आ रहा है, मैं खुद ही भूलने वाला था। तो lateral surface of kidney is convex while medial surface of kidney is concave. अब ये जो मीडियल सरफेस पर जहां से बहुत सारे स्ट्रक्चर अंदर जा रही है बाहर जा रही है, उस पर्टिकुलर पॉइंट का नाम मैंने क्या रख दिया? Hilum. Hilum. So what is hilum? Hilum is a concave place located at medial surface of kidney through which various structure enter and leave. Hilum वो जगह है जो वो कॉन्केव जगह है जो किडनी की मीडियल सरफेस पे होता है, जहां से वेन बाहर निकली, आर्टरी अंदर गई, यूरेटर बाहर निकला, नर्व अंदर जाती है, यानी अंदर बाहर जाने का जो रास्ता है उस रास्ते का नाम मैंने क्या बोल दिया? हाइलम। और ये हाइलम किस सरफेस पर है? लेटरल सरफेस पर या मीडियल सरफेस पर है?
Medial surface.
बस ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, यही तो NCERT में लिखा है, वही सब लिखा है बेटा।
Medial surface.
थोड़ा सा मैं इसको इधर खिसकाता हूँ थोड़ा सा। हम्म, चलो बेटा, बीन शेप्ड हो गया। चलो ये सरफेस की बात कर ली। अब जो आपकी किडनी है वो आगे से और पीछे से, आगे से मतलब एंटीरियरली और पीछे से मतलब पोस्टीरियरली, आप ऐसे ही बोल सकते हो, वेंट्रल तरफ से और डोर्सल तरफ से कैसा है? फ्लैट है। आपका किडनी ऐसा नहीं है बेटा आगे से, आगे से चपटा है और पीछे से भी चपटा है, तो हम क्या बोलेंगे? आगे पीछे से चपटा वाला, एंटीरियो पोस्टीरियरली फ्लैटेंड। इंग्लिश में बोल दिया तो मजा आ गया, जबकि पता है क्या, ये आगे पीछे से चपटा हो गया, फ्लैट हो गया। यानी आप बोल सकते हो डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड। डोर्सो मतलब पीछे से और वेंट्रल मतलब आगे से। आपकी इच्छा है, आप जैसे बोलोगे सब चीजें सच हैं। ऐसा कुछ रूल नहीं है कि बुक में जो पर्टिकुलर टर्म लिखा है ना, एंटीरियो एंटीरियो पोस्टीरियरली, आप इसको डोर्सो वेंट्रली बोलोगे, ये सच है, मैं आपके साथ खड़ा हूं। समझा बच्चा पार्टी?
Sir.
अरे आलोक कह रहा है सर आप बहुत हार्ड वर्किंग हो। आलोक के मुंह में घी शक्कर। आलोक बहुत जल्दी अच्छा डॉक्टर बन जाए। हाँ बोलो, कोई कुछ कह रहा था? किसी ने कुछ बोला था ना सर? कोई पूछना चाहता तो मैं रुक सकता हूँ, वरना मैं आगे चलता हूँ। रुकूं? पूछना किसी को कुछ? यस पाटिल क्या कह रहे हैं सर? आप वन थाउजेंड साल जियो। <laughs> ये तो तुम वो कह रहे हो यार, मतलब झूठी दिलासा दे रहे हो। यस पाटिल, अगर तुम्हारी ये श्राप मुझे लग जाए एक हजार साल जियो, तो तुम डॉक्टरों के डीन बन जाना यार, एक कॉलेज के डीन बन जाना, डॉक्टर तुम्हारे अंडर में काम करेंगे। बाकी बच्चे कमेंट मत करना, नहीं सोचो सर मुझे अच्छा अच्छा बोले, ये मजाक वाली बात है। टीचर और पेरेंट्स सभी बच्चे के लिए यही चाहता है, पेरेंट्स अपने बच्चे के लिए से कंसर्न करता है ना, मेरा बच्चा डॉक्टर बने, टीचर के लिए सारे बच्चे उसी तरीके से सोचने में आते हैं, मेरे सारे बच्चे बहुत अच्छे डॉक्टर बने और अपना नाम रोशन करें, और मुझे भी दुआओं में याद रखना कि Bhargava Sir ने कभी पढ़ाया था। आज तो हर कोई आपकी तारीफ कर रहा है। <laughs> क्या पता झूठी तारीफ करने वाले भी होते हैं। क्यों श्रद्धा पाटिल, ये लोग सच में तारीफ कर रहे हैं क्या?
Yes sir.
अब सब लोग यस बोलेंगे, मुझे पक्का पता था, मुंह पर नो कोई नहीं बोलेगा। अच्छा है, मुंह पर तो कम से कम तारीफ कर देनी चाहिए, पीठ पीछे बोलो सर आप जैसा चाटू टीचर मैंने आज तक देखा ही नहीं है। बच्चे ऐसा बिल्कुल बोल सकते हैं, क्योंकि मैंने भी कोचिंग अटेंड की है तो बच्चों के पीछे कमेंट्स रहते ही हैं। चलो, तो एंटीरियर पोस्टीरियरली फ्लैटेंड समझ में आ गया, यानी आगे से और पीछे से कैसा है, फ्लैट है। तो आप किडनी को इमेजिन करो किस टाइप से होगा दिखने में। जब आप रियल में कट करोगे, पोस्टमार्टम करोगे, डिसेक्शन करोगे, तो आपके अंदर थ्योरेटिकल नॉलेज है कि किडनी दिखने में कैसा है, टच करने पे कैसा रहने वाला है, आगे पीछे से कैसा है, ये आपके अंदर एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। जब आप थ्योरी पढ़ोगे तो एमबीबीएस में आपको हर चीज रियल में आप हार्ट को टच करोगे, उठा के देखोगे, अच्छा ऐसा होता है, अच्छा किडनी ऐसी होती है, तब आपका ये थ्योरेटिकल नॉलेज काम में आएगा, तब आप रियल में देखोगे पहली बार। ये हो गई बेटा शेप की बात हो गई। <clears throat> अब हम बात करते हैं लोकेशन की। लोकेशन से क्वेश्चंस अक्सर बनेगा, और लोकेशंस के बारे में एक क्वेश्चन तो मुझे लगता है अल्टरनेट ईयर में आता रहता है। तो लोकेशन मतलब इसकी पोजीशन कहां पर है, ये सिचुएटेड कहां पर है। तो पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि ये आपकी वेंट्रल सरफेस और पीछे वाली क्या है, डोर्सल। तो किडनी बेटा पीछे की तरफ होता है। अब मेरा हाथ आपको दिख नहीं रहा है, पीछे मतलब इधर। अब किडनी वाली जगह पे आप इमेजिन कर लेना, मेरा हाथ मतलब कैमरे में वो हिस्सा आपको देखेगा नहीं जहां पर किडनी होता है, ठीक है। तो किडनी आपके बॉडी की वेंट्रल सरफेस पे या डोर्सल पर?
डोर्सल।
Dorsal.
Dorsal पर, यानी पीछे की तरफ है। तो जब भी आप किडनी का ऑपरेशन करोगे तो उसको सीधा लेटने को बोलोगे कि उल्टा?
उल्टा।
उल्टा।
हाँ, तो यहां से आप काटोगे, यानी जो आपको मसल्स यहाँ पे कैमरे में देख नहीं पा रहे हैं, ऑफलाइन वालों को मैं दिखा देता हूं। ये जो रिब्स के नीचे, पीछे की तरफ रिब्स के नीचे जो आपकी मसल्स है ना, देखो मांस मांस दिख रहा है, इसके जस्ट नीचे आपकी किडनी है। यानी आप इस मसल्स को जब कट करोगे तो आपको किडनी एक्सपोज हो जाएगा, दिखने लगेगा। ओके, तो हम बात करते हैं। तो पहली बात तो लोकेशन में क्या हो जाएगा, ये डोर्सल पोजीशन पर, यानी पीछे की तरफ है। तो डोर्सल ही समझ में आ गया मैंने क्यों लिखा।
Kidney is located on the dorsal surface of body, back की तरफ होगा, आगे की तरफ नहीं होगा।
Yes sir.
दूसरा NCERT लिखता है इसको लास्ट थोरेसिक वर्टिब्रा से लेके थर्ड लंबर। तो वर्टिब्री सब लोगों ने देखे ही होते हैं, मेरे पास तो पड़े रहते हैं, ये दो बहुत दिनों से हैं। ये आपकी वर्टिब्री है बेटा, दिख रहा है, रीढ़ की हड्डी है ये, और ये रियल है बेटा। अब मुझे नहाना पड़ेगा। ये सच में पता है, मतलब डेड बॉडी की रियल है, प्लास्टिक की नहीं बेटा। देखो जरा, रियल है कि नहीं? आप लोग भूतों से डरते हो और Bhargava Sir देखो हड्डियां लेके घूमते हैं। मेरा बिगाड़ ले, मेरा बिगाड़ ले, वो घोस्ट क्या बिगाड़ेगा। पहले डरता था मैं, अब देखो ये वही हड्डी है। अब डर लग रहा है तुमको किसी को?
नहीं सर।
पर सच में अगर ये आ गया रात में कि तूने मेरी बेइज्जती की, आज देखता हूं मैं Bhargava Sir को, इसका भूत अगर सच में आ गया तो तुम्हारा क्या है। चलो, ये आपकी वर्टिब्री है। टोटल नंबर ऑफ वर्टिब्री कितना होता है? 33। लेकिन कुछ वर्टिब्री फ्यूज होके, अ, सिंगल बोन बनाते हैं, तो NCERT में लिखा है नंबर ऑफ टोटल वर्टिब्री 26। तो 26 में जो गले में वो कितने हैं? सी सर्वाइकल 7, थोरेसिक कितने हैं आप में? 12। ये गले में कितने हैं आपके? 7, 1 2 3 4 5 6 7। गले के बाद यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे थोरेसिक, यानी छाती वाले हिस्से से, यहाँ से, यहाँ से मतलब पीछे से। तो टी वन से लेके कितने हो जाएंगे? T twelve. तो पीठ के निचले हिस्से तक कितने आ जाएंगे? T twelve. उसके बाद स्टार्ट हो जाएंगे lumbar L one, L two, L three, L four, L five. उसके बाद आएगा एक सैक्रम, उसके बाद आएगा कॉक्सिक्स। बोन्स वाले चैप्टर में हम अच्छे से पढ़ेंगे। तो जो आपका लास्ट थोरेसिक वर्टिब्री जो NCERT में लिखा है, मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया? T twelve. Thoracic vertebrae 12 होते कि नहीं होते? तो लास्ट वाला कौन सा हो जाएगा? टी ट्वेल्व होगा कि नहीं होगा? और लंबर कितने थे आप में? 5 थे, जिसमें से लंबर 3 तक, यानी टी ट्वेल्व से लेके एल थ्री तक, यानी लास्ट थोरेसिक वर्टिब्रा से थर्ड लंबर वर्टिब्रा तक आपका किडनी फैला रहता है। समझ जाओ हाथ रख के, कैमरा में हाइट नहीं आ पाएगी, मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा। समझ गए कहां पर है? पीछे की तरफ किस लेवल पर है? टी ट्वेल्व से लेके एल थ्री के बीच में आपका किडनी फैला हुआ है। ओके, और ये किससे कवर्ड है? जो आपका 11th और 12th यानी फ्लोटिंग रिब्स होते हैं ना पीछे की तरफ, बाकी रिब्स ने तो आपके देखो छाती का एक केज बना दिया, लेकिन जो 11 नंबर और 12 नंबर का रिब्स है ना, वो ऐसे ऐसे रहते हैं, दो इधर से रहेंगे और दो इधर से रहेंगे, तो उनसे पीछे से थोड़ा सा कवर्ड है। तो देखो covered by 11th and 12th ribs, इसको हम बोलते हैं फ्लोटिंग रिब्स। बोन्स पढ़ोगे तब आप ये चीज समझ जाओगे। ओके, अब एक नाम और आ रहा है यहाँ पर, रिट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन है, इसको मुझे समझाना है। जो आप में क्वेश्चन पूछा जाता है वो यही पूछा जाता है कि आपकी किडनी क्या है। आपकी किडनी रिट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन है, तो आपको पता होना चाहिए रिट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन का मतलब क्या होता है। रिट्रो का मतलब होता है बेटा पीछे। यस पाटिल ने क्या कमेंट कर डाला, हम्म। <laughs> अच्छे अच्छे कमेंट आते हैं बच्चे, प्राइवेट में डायरेक्ट मैसेज करते हैं सर को कि सभी बच्चे देख ही नहीं पाए। मेरा मतलब तो एक ही है कि आपको चीजें समझ में आना चाहिए, और मैं चाहता हूँ हँसते हँसते biology पढ़ो। टेंशन लेके पढ़ना भी कोई पढ़ना नहीं होता है, टेंशन तो बाद में सभी को आना है, लेकिन अभी जब तक मेरे साथ आप जुड़े हो, मुझसे जुड़े हो, मैं चाहता हूँ आप इंजॉय करके पढ़ो, क्योंकि हर चीज को हँसी मजाक में पढ़ा जा सकता है, क्योंकि हर चीज का कंसेप्ट है। जब कंसेप्ट है तो टेंशन क्यों लेना। इसलिए मेरे साथ जब तक भी हो आप, कोई भी टफ चीज हो, सब कुछ आसान होता है, सब कुछ आसान होता है, कोई भी टफ नहीं होता है। बस जो चीज आपको अच्छी नहीं लगती है, समझ में नहीं आती, उसको आप टफ बोलते हो, टफ चीज कोई होती नहीं है। तो देखो ये डायग्राम को आप देखो जरा, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ओवरराइट मुझे और करना पड़ेगा। ये आपका बेटा इधर जो है ना, ये ये आपका बॉडी वॉल है। बॉडी वॉल मतलब ये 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 पीछे से, ठीक है, ये पूरा क्या आपका बॉडी वॉल है। बॉडी वॉल के अंदर से जो लाइनिंग कर रहा है पीला कलर, ये आपका पेरिटोनियम है बेटा। क्या है? पेरिटोनियम। और ये अंदर भी ये पेरिटोनियम ही है बेटा, ये भी इससे चिपका हुआ रहता है बेटा। मुझे क्या पेंटिंग करना नहीं आता, इतना गैप भी भर जाए फिर वो व्हाइट गायब ही हो गया पूरा। <laughs> चलो व्हाइट को भी कर देता हूँ ताकि स्टमक आपको दिखता रहे, नहीं तो वो भी बुरा मान जाएगा, मुझे कहाँ गायब कर दिया भार्गव जी। रफ डायग्राम में समझो जरा, ये आपका डायग्राम है। तो देखो जरा, अब जरा इन चीजों को समझो। ये जो पिंक कलर का आपको दिख रहा है, ये जो पिंक कलर का आपको दिख रहा है, ये क्या है बेटा? आपकी बॉडी वॉल है। ये कौन सी वॉल है? बॉडी वॉल है।
बॉडी।
कोई दिक्कत? ये बॉडी वॉल है मतलब ये देखो, ये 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 बॉडी वॉल है क्या नहीं? अब बॉडी वॉल, ये मेरी बॉडी वॉल है, बॉडी वॉल के अंदर से लाइनिंग कर रहा है, ये होता है आपका पेरिटोनियम। तो जो पेरिटोनियम बॉडी वॉल से चिपका हुआ है उसको हम क्या बोलते हैं बेटा? पेराइटल पेरिटोनियम, पीपी। और जो पेरिटोनियम आपका आपके एलिमेंट्री कैनाल से चिपका हुआ है, ये वाला पीला, इसको बोलते हैं विसरल पेरिटोनियम। यानी आपका पेरिटोनियम या सिलोम बाइलेयर्ड है, ठीक है।
एक लेयर कहां पे चिपकी है बेटा उसकी? बॉडी वॉल के जस्ट नीचे। इस बॉडी वॉल के जस्ट नीचे वाले को नाम क्या दे दिया मैंने? Parietal peritoneum. इसको और बड़ा कर देता हूं आपको, पर्टिकुलर डायग्राम की बात करना है ना मुझे, उसको और बड़ा कर लेते हैं। देखो जरा, ये बॉडी वॉल है, तो बॉडी वॉल के जस्ट नीचे जो पेरिटोनियम का फोल्ड है उसको नाम क्या दे दिया मैंने? पीपी, पेराइटल पेरिटोनियम। और ये आपका डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, जहां से आपने खाना खाया था ना, खाना इसोफेगस में गया, फिर स्टमक में गया, ये स्टमक है आपका, ये small intestine, large intestine etcetera. तो एक पेरिटोनियम तो आपके बॉडी वॉल को कवर कर रहा है, उसको नाम दे दिया मैंने पेराइटल पेरिटोनियम। और एक पेरिटोनियम आपके एलिमेंट्री कैनाल को लाइन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उसको नाम क्या दे दिया मैंने? Visceral peritoneum. इन दोनों पेरिटोनियम के बीच में, यानी एक पीली लाइन ये है और एक पीली लाइन ये है, इसके बीच में जो गैप है इसको हम बोलते हैं पेरिटोनियल कैविटी। इस कैविटी का नाम क्या हो जाएगा बेटा? पेरिटोनियल कैविटी या सीलोम। जो आप दबा रहे हो ना, देखो ये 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 सीलोम है, समझ गए ना? और इसमें भरा होता है पेरिटोनियल फ्लूइड। अभी उस पर नहीं जाते हैं। तो ये जो आपका पेरिटोनियम का डबल फोल्ड है, ये पूरा ऐसे रहता है। थ्री में अगर आप देखोगे ना तो ये फोल्ड पूरा ऐसे गोल गोल रहेगा। तो आपके बॉडी के जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं वो सीलोम के अंदर है कि नहीं? देखो ये ऑर्गन सब सीलोम के अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये सीलोम है, देखो ये सीलोम, सीलोम के अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है आपकी पूरी की पूरी एलिमेंट्री कैनाल? सांगा मला, सांगा मला लवकर,
हाँ सर।
Yes sir.
Sujata,
Yes sir.
Sheikh Khadija,
Yes sir.
समझ में आ रहा है बेटा? आरती,
हाँ सर।
तो आपके जितने भी एलिमेंट्री कैनाल के ऑर्गन्स है ना, वो किसके अंदर है? सीलोम के अंदर है, यानी पेरिटोनियल कैविटी के अंदर है, सीलोम के अंदर है, ठीक है। लेकिन आपने लास्ट में देखा होगा ये दोनों पीली लाइन और ये सब इधर हो गई और किडनी इसके अंदर नहीं है। ये ऑर्गन सब इन पीले कलर के अंदर थे कि नहीं थे? देखो आपका स्टमक हुआ, स्मॉल इंटेस्टाइन हुआ, लार्ज इंटेस्टाइन, पैंक्रियाज, वो सब इसके अंदर था, लेकिन किडनी इस पीले पीले गैप के अंदर बनाया क्या मैंने? ना को नहीं बनाया बेटा, क्योंकि किडनी सीलोम के बाहर होता है, सीलोम के अंदर नहीं है। यानी आपकी जो सीलोम ऐसे ऐसे जाती, वो यहां पर आके यहां पर ऐसे नैरो हो गई और किडनी सीलोम के पीछे आ गया। अगर मैं ऐसे खड़ा हो गया आपके सामने, आप नोट करो इस चीज को, मैं आपके सामने ऐसे खड़ा हो गया तो ये मेरी किडनी है, किडनी पीछे लगी यहां पर, तो बाकी सब ऑर्गन्स क्या है सीलोम के बेटा अंदर है, देखो अंदर, लेकिन किडनी सीलोम के पीछे है। यानी अगर आप आगे से देखोगे तो आपको मेरी किडनी दिख रही है क्या?
दिख रही है क्या?
नहीं।
मेरा मोबाइल दिख रहा है क्या?
नहीं। नहीं।
नहीं sir.
नहीं सर।
आप अगर सीलोम को हटाओगे तो मेरा मोबाइल दिखेगा, यानी आपकी किडनी सीलोम के पीछे है, मतलब पेरिटोनियम के पीछे है। इसका मतलब यह हुआ कि किडनी का सिर्फ वेंट्रल सरफेस किससे कवर्ड रहेगा? सीलोम से। सोचो मैं ऐसे खड़ा हूं, देखो इधर को मुंह करके खड़ा हूं, इधर को मुंह करके, तो ये मेरी किडनी है, तो किडनी का कौन सा सरफेस कवर्ड हो रहा है सीलोम से? सिर्फ वेंट्रल। ये मैं आगे वाला ही हो जाऊंगा ना, तो आगे वाली सरफेस ही होगी, और पीछे की तरफ कोई सीलोम है क्या? जबकि आप स्टमक को देखोगे तो आगे से, पीछे से, साइड से सब जगह वो किससे कवर्ड है? सीलोम से कवर्ड है कि नहीं?
Yes sir.
Yes sir.
लेकिन किडनी सीलोम के पीछे है। अब आप खुद ही बोलो, अगर मेरा हाथ सीलोम है और ये किडनी सीलोम के पीछे है, तो मैं ये भी तो बोल सकता हूं कि किडनी का केवल वेंट्रल सरफेस किससे कवर्ड है? सीलोम से।
Coelom.
पिछला हिस्सा सीलोम से कवर्ड नहीं है। पिछले हिस्से के पीछे तो आपकी वो मसल्स आ गई, यहाँ पर पढ़ो, टच करो, कमर के ऊपर जो मसल्स है ना, मांस का एक मसल्स वो है, वो सीलोम नहीं बेटा, वो मसल्स है। तो ये सीलोम के पीछे हुई कि नहीं हुई किडनी?
Yes sir.
इसलिए मैंने बोल दिया सीलोम के पीछे वाली, पेरिटोनियम के पीछे वाली। अब इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? रेट्रो मतलब क्या होता है? पीछे, और पेरिटोनियम मतलब पेरिटोनियम। सो मैंने बोल दिया इसको किडनी कैसा है बेटा? रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन, यानी kidney is located behind peritoneum, not inside peritoneum. बाकी ऑर्गन, अ, पेरिटोनियम के अंदर है, किडनी उसके बाहर है। मुझे नहीं पता क्यों बाहर है। समझ रहे हो इस बात को मैं क्या कह गया आपसे? तो इसको मैं बोलूंगा रेट्रोपेरिटोनियल ऑर्गन। आज के लिए इतना डोज काफी है। अच्छा, किडनी के ऊपर एक ग्लैंड होती है जिसको हम क्या बोलते हैं? एड्रिनल ग्लैंड या सुप्रारीनल ग्लैंड। इसका मैंने नाम लिखा नहीं है। किडनी के ऊपर है तो कैसे नाम बनाएंगे? ऊपर को बोलेंगे सुप्रा, किडनी को क्या बोलते हैं? रीना, तो उसका नाम क्या हो गया? सुप्रा रीनल ग्लैंड। किडनी के ऊपर है, सो कॉल्ड सुप्रा रीनल ग्लैंड। चूंकि ये ग्लैंड एड्रीनलिन हार्मोन निकालती है तो इसका एक और नाम क्या हो जाएगा? Adrenal gland. और एक दो चीजें आप देख लो डायग्राम से, मैंने लिखा नहीं यहाँ पर। जो राइट किडनी है वो थोड़ा सा नीचे की तरफ है देन लेफ्ट। देखो डायग्राम में क्लियर दिख रहा है आपको। Right kidney is slightly lower than left kidney. ये क्यों है पता है? नीचे due to presence of liver. Right side में यहाँ पर आपका लीवर होता है कि नहीं होता है बेटा? यहाँ पर लीवर, यहाँ पे लीवर होता है कि नहीं होता है? मैं दिखाई नहीं पा रहा।
Yes.
यहाँ पर लीवर होता है कि नहीं होता है? लीवर की वजह से आपकी राइट किडनी थोड़ा सा नीचे हो जाती है।
Yes.
तो देखो ये नीचे तो थोड़ा ऊपर है। राइट किडनी थोड़ी सी ब्रॉड होती है, ठीक है। लेफ्ट किडनी नैरो है और लंबी है। ये छोटी है पर चौड़ी है। ये देखो नैरो है और लंबी है, थोड़ा सा ऊपर है।
ठीक है। और अगर आप और भी ध्यान से पूछोगे तो जो राइट किडनी है वो मिड लाइन के ज्यादा करीब है और लेफ्ट किडनी थोड़ा सा मिड लाइन से दूर है। यानी अगर मेरी नोज को आप मिड लाइन मानोगे और ये दोनों किडनी है तो राइट किडनी थोड़ा सा मिड लाइन के पास में रहेगी और लेफ्ट किडनी मिड लाइन से थोड़ा सा दूर रहेगी। देखो ये ऊपर है और दूर है नाक से, समझ गया पोजीशन। अब इसको नीचे अप्लाई करके देख लेना, मेरा नीचे मैं दिखा नहीं पाऊंगा आपको, मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, मतलब बराबर लेवल पे नहीं है और बराबर डिस्टेंस पे नहीं है, ये नाक के पास में, नाक से दूर है। देखो ये, ये पोजीशन आपकी क्या हो गई बेटा, किडनी की। सगळेला समझला का, समझला का क्लियर बोलो मुझे।
Yes.
Yes
Yes sir.
Yes sir.
आज इतना डोज काफी है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और जिसको भी डाउट आते हैं आप बराबर पूछो मुझे, व्हाट्सएप करो।
Yes sir.
और जो लोग नए रहते हैं बेटा वो अपना व्हाट्सएप नंबर सेंड कर दिया करो, क्योंकि हम हर किसी को अलाउ नहीं करते हैं, जिसका नंबर होता है हम उसी को अलाउ करते हैं। कल के दिन कोई भी आके पड़ जाए, कुछ भी हरकत कर दे तो हम उसकी कंप्लेन कर सकते हैं। चलो लास्ट कमेंट में लेता हूँ। यस पाटिल, प्रथमेश,
समझा सर सब।
अदिति,
Yes sir समझा।
आरती,
हाँ सर समझा।
आलोक,
समझा सर।
आलोक कह रहा आज बहुत अच्छा डायग्राम बनाया, thank you. Dimple,
Yes sir.
Kamakshi,
Yes sir.
दो दो बार पढ़ने में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
आ रहा है सर।
अच्छा, दो दो बार पढ़ो बेटा तो आपको दोबारा रिवीजन की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, रिवीजन तो आपका तीसरी बार हो जाएगा। Christina,
Yes sir.
Mayuri,
Yes sir.
Nikki, Pallavi, Piyush, Pooja,
Yes sir.
Sheikh Khadija,
Yes sir.
Shailu. अब, अब मुझे इनसे ज्यादा ध्यान से पूछना है। श्रद्धा पाटिल, आपका फर्स्ट लेक्चर था, सच सच बताना कितने परसेंट समझ में आया?
सर समझ में आया।
कई बार क्या होता है हमको कोई चीज पूरी याद नहीं होती, लेकिन आपको ये फील हो रहा है कि सर पढ़ेंगे एक दो बार तो समझ में आ जाएगा, तो भी ठीक है, क्योंकि इतने सारे नाम आप एक बार में याद नहीं कर सकते हो। बस आपको ये फील होना सर मुझे समझ में आ गया, मैं घर पे एक दो बार पढ़ूंगी मुझे पक्का याद हो जाएगा। श्रद्धा, ऐसा है क्या?
हाँ सर पढ़ूंगी।
ओके ओके, बिल्कुल बिल्कुल। आ, अब श्रद्धा बहुत होते जा रहे हैं। श्रेया बी, श्रेया भेरे,
Yes sir.
पक्का?
Yes sir.
श्रेया पवार क्लास की टॉपर, इनसे तो पूछना ही नहीं है।
सर समझा।
बाकी लोग कितने गुस्सा खा रहे होंगे, सबने श्रेया का पवार का नाम ले लिया। मैं आपको लड़ा-, लड़ाना चाहता हूं ताकि एक हेल्दी कंपटीशन हो। आप श्रद्धा पवार को मत करने दो ना टॉप, श्रेया पवार को। सुजाता, सुजाता बेटा बोलो माइक ऑन करके।
यस सर समझा।
पक्का झूठ नहीं बोलना है। <laughs>
सर सच में समझा।
अपना व्हाट्सएप नंबर दे दिया सुजाता? व्हाट्सएप नंबर देना ताकि कल आपको प्रॉपर लिंक जाएगी, वरना क्या हम अलाउ नहीं कर पाएँगे, क्योंकि कोई भी किसी भी नाम से आता है और कोई भी आके चला जाता है।
नहीं।
तो अपना व्हाट्सएप नंबर, अ, इसी नंबर पर भेज देना जहाँ से आपको लिंक आई। ओके तनिषा?
यस सर समझा।
हम्म, तो आज के लिए इतना काफी है, इतना करके मैं कल हम क्या पढ़ेंगे, internal structure of kidney. Kidney को कल मैं पूरा काटूँगा ऐसे चाकू से सामने से, और देखेंगे उसके अंदर क्या क्या है। कल भी बहुत मजे आएँगे। तो आज के लिए इतना काफी है। टाटा बाय बाय, शब्बा खैर, कल फिर से मिलते हैं। Okay bye.